नमस्कार, साहित्यिकी कार्यक्रम में आपका स्वागत है। इस कार्यक्रम में आज हमारी चर्चा का विषय है रंगमंच में जीवन का यथार्थ, और इस पर चर्चा में भाग लेने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नाट्यशास्त्री डॉक्टर अजीत पंवार और रंगकर्मी कैलाश कंडवाल।
धन्यवाद।
पंवार जी और कंडवाल जी, आप दोनों का साहित्यिकी के इस मंच पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है।
जी धन्यवाद।
बातचीत की शुरुआत डॉक्टर पंवार मैं आपसे कर रहा हूँ और आपसे एक प्राथमिक टिप्पणी कि नाटक कब शुरू हुआ, क्या इतिहास है और वर्तमान में इसकी दशा दिशा क्या है, इस पर आपकी एक टिप्पणी आ जाएगी, फिर हम उसके और पक्ष खोलेंगे।
जी। जी।
तो आपकी शुरुआती टिप्पणी नाटक पर।
जब हम नाटक की बात करते हैं या रंगमंच की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि रंगमंच में हमारे पास, पूरे विश्व के पास भारत और ग्रीक दो एक ऐसे देश मिलते हैं जहां हमें रंगमंच की शुरुआत देखने को मिलती है।
जी।
जैसे कि अगर हम भारत की बात करें तो वहाँ पर नाट्यशास्त्र हमारे पास एक बड़ा ग्रंथ के रूप में है और जिसमें लगभग छत्तीस सैंतीस अध्याय हैं जिस पर नाटक के बारे में विस्तार से चर्चा की गई है और जो आज विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रमों में शामिल है।
जी।
और दूसरी ओर अगर हम पाश्चात्य की बात करें तो वह ग्रीक रोमन एक ऐसा देश है जहां पर बहुत पहले रंगमंच की शुरुआत मानी जाती है।
जी।
और जो हम थिएटर शब्द कहते हैं, थिएटर, तो वो भी वहां से निकला है।
हम्म। ओके।
थिएटर मतलब थिएटॉन, एक ऐसी जगह जहां पर दर्शक बैठकर नाटक देखते हैं। तो आज जितने भी शब्द हैं हम प्रयोग कर रहे हैं, खासकर जो मॉडर्न ड्रामा में, आधुनिक नाटक में, आधुनिक रंगमंच में, तो उसमें theatre, theatron, drama, apron, chorus, actors, actress, तो ये सब कहीं ना कहीं उसकी देन है, ग्रीक की देन है।
जी। जी।
तो ये हमको देखना है कि वर्तमान में आधुनिक रंगमंच में हम जो भी प्रयोग कर रहे हैं, देख रहे हैं, वो ग्रीक की देन है। लेकिन जब हम पाश अपनी संस्कृति की ओर देखते हैं, अपने लोक नाटक की ओर देखते हैं, तो वह हमें भारत के नाट्य शास्त्र की कहीं ना कहीं परंपरा देखने को मिलती है, जिसमें हमारी कथकली, भरतनाट्यम, कुड़ियट्टम, यक्षगान, जात्रा, ये सब लोक नाट्यों में हमारे संस्कृत नाटकों की झलकें मिलती है।
जी। जी जी।
तो ये दो महत्वपूर्ण देश हैं जहां पर रंगमंच की शुरुआत हमें देखने को मिलती है।
जी।
ये
डॉक्टर पंवार, आप ये बहुत महत्वपूर्ण तथ्य आपकी तरफ से आया और आप नाटक की परंपरा से ही आप बहुत गहरे जुड़े हुए हैं कि ग्रीक और भारत दो ऐसे देश हैं जहां से आप नाटक की शुरुआत मान सकते हैं।
हाँ। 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 बिल्कुल।
कंडवाल जी, आपके पास मैं इस सवाल के साथ आ रहा हूँ कि नाटकों में हम देखते हैं कि उन्होंने सामाजिक और सांस्कृतिक चेतना को परिष्कृत करने में और यहाँ तक कि कई बार बदलने में भी एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। इस पर आपका क्या दृष्टिकोण है? कितना नाटक जिसको हम पूरा रंगमंच, अगर जैसे कुछ अनौपचारिक बातचीत में कुछ देर पहले डॉक्टर पंवार कह रहे थे कि रंगमंच एक बड़ा बृहद शब्द है, उसने किस तरह से हमारे पूरे वैश्विक स्तर पर सांस्कृतिक और सामाजिक चेतना को बदला है, इस पर आपकी टिप्पणी।
जी, जैसे डॉक्टर पवार ने बता ही दिया है कि ये सब कुछ ग्रीक से शुरू हुआ और जब भारत की बात करते हैं, भारत की भी परंपरा उतनी पुरानी।
जी।
ये दोनों तो बातें बेसिक है, लेकिन आप दुनिया में जितनी भी क्रांति देखिए, कोई भी क्रांति देखिए, आप कम्युनिस्ट कंट्रीज़ की क्रांति देखिए, सोशलिस्ट कंट्रीज़ की क्रांति देखिए, मैं तो कह रहा हूँ आप जो पूंजीवादी देश है उनकी भी क्रांति देखिए, वहाँ कहीं ना कहीं आपको रंगमंच की सहभागिता मिलेगी।
हम्म। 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 जी।
लोग नुक्कड़ नाटक कर रहे हैं, लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, अपनी बात पहुंचाने के लिए उसके द्वारा लोगों को जोड़ रहे हैं। जहां और उस जोड़ने में ही ये रंगमंच एक ऐसी जगह है, ऐसे ऐसा स्थल है जहां हम स्टोरी टेलिंग, अंग्रेजी में कहते हैं स्टोरी टेलिंग, हम स्टोरी टेलिंग देख रहे होते हैं। अब वो स्टोरी टेलिंग सिर्फ प्रेम कहानी नहीं हो सकती, मेरे देश की समस्या भी एक स्टोरी टेलिंग है।
जी। जी।
और मेरे देश की समस्या जब मेरा दर्शक देखेगा, वो दर्शक दस लोगों को बताएगा मैं कि भाई साहब जो है कि हिंदुस्तान में गुलामी हो रही है, इसके लिए कुछ कीजिए। हमने किससे देखा?
हम्म।
नाटक से। और ये इतिहास सबके सामने है।
जी।
हमारे भारत में आज़ादी के टाइम पर रंगमंच सर्वश्रेष्ठ रहा। आप रूस में कोई भी क्रांति देखिए, जो मजदूरों वाली क्रांति हुई, वहाँ नुक्कड़ नाटकों का शायद सबसे अधिक प्रयोग था।
जी।
हमारे यहाँ पर जो भारत में आप सफदर हाशमी का नाम लेंगे, वो तो शहीद ही उसी काम को करते हुए, वो मजदूरों की मजदूरी बढ़ाने के लिए और उनके अच्छे संरक्षण के लिए गाजियाबाद में एक प्राइवेट फैक्ट्री में नुक्कड़ नाटक कर रहे थे और वहाँ पर उन पर हमला हुआ।
जी। जी। हम्म। जी।
तो रंगमंच सामाजिक चेतना को जगाने का मैं तो कहता हूँ प्रथम सूत्र है।
जी।
सामाजिक चेतना को मास में जगाने का, घर से तो शुरुआत होती है, लेकिन मासेस में जाने के लिए रंगमंच एक सबसे बड़ा टूल साबित होगा।
जी। जी।
और इस पर मुझे एक बात याद आती है कि एक जर्मन के बड़े वो हुए नाटककार बर्तोल ब्रेख्त।
हाँ, बिल्कुल
हाँ, ब्रेख्त।
तो ब्रेख्त ने कहा है कि उन्होंने एक एलिनेशन इफेक्ट दिया है। एलिनेशन यानी कि उन्होंने कहा है कि दर्शकों को लगना चाहिए वो नाटक देख रहे हैं, उनको नाटक
हाँ,
हम्म।
में डूबना नहीं। अगर आप नाटक में डूबते हैं इसका मतलब आपने सोचा नहीं, आप जागृत अवस्था में नहीं है।
क्या बात है,
तो वो कहते हैं कि मंच पर जो दिखाया जा रहा है उसके पीछे मंच पर क्या हो रहा है वो भी देखे जाए।
क्या बात है।
तो उससे क्या होता है, दर्शक हमेशा जागृत होता है, वो फिर आंदोलित होकर जाता है और कुछ करने के लिए उद्वेलित होता है।
प्रभाव। जी
जी।
तो रंगमंच कहीं ना कहीं हमको चेतना, हमको जागृत अवस्था में लाती है कि समाज में क्या हो रहा है, देखो उसे, जागो।
जी। जी। जी।
तो ये इस पर एक थ्योरी है, एलिनेशन इफेक्ट है। और उन्होंने नाटक भी लिखे, मदर करेज, गैलीलियो, कॉकशन चाक सर्किल।
जी जी जी। बर्तोल बर्तोल ब्रेख्त।
हाँ,
बड़ा नाम है, बड़ा बड़ा नाम है, बहुत बड़ा नाम।
बर्टोल्ट ब्रेख्त बहुत बड़ा नाम है और उन्होंने जो कुछ लिया है सबसे बड़ी उन्हें भारत से लिया है।
हम्म।
जो उन्होंने एलिनेशन इफेक्ट है वो हमारी रामलीला की परंपरा है।
ओ क्या बात है।
एलिनेशन इफेक्ट है कि आप करेक्टर से बाहर आते हैं फिर करेक्टर में जाते हैं, करेक्टर से बाहर आते हैं, तो ये क्या एलिनेशन इफेक्ट है।
हम्म।
दर्शकों को, दर्शक रामलीला देख भी रहे हैं और आंसू भी बाहर है, उनको बताइए नाटक है,
हाँ।
जी।
राम सचमुच नहीं है, फिर भी लोग पैर छू रहे हैं।
हम्म।
उसको प्रभावित हो रहे
तो ये बड़ा विस्मृत करने वाला बात है कि
जी।
जी।
हम देख भी रहे हैं,
हम्म।
और प्रभावित हो
प्रभावित भी हो रहे हैं और हम समझ भी रहे हैं झूठ है, फिर भी हम देख रहे हैं।
हाँ, और समझ रहे हैं कि ये है नहीं। हम्म। देख।
तो वो मास इफेक्ट है, एक व्यक्ति दस व्यक्तियों को और बढ़ाता है कि उसमें ऐसा है,
जी जी। डॉक्टर पंवार जिस तरफ हमको ले जा रहे हैं, आपने एक देखिए रंगमंच की एक पूरी वैश्विक परंपरा और बहुत ही समृद्ध परंपरा है, बल्कि मुझे लगता है कि सारे हमारे रचनात्मक कर्म में नाटक एक ऐसी विधा है जिसने हमारे समाज को सबसे ज़्यादा प्रभावित
हाँ हाँ। हम्म हम्म
प्रभावित किए।
किया है, क्योंकि एक लाइव विधा है।
बिल्कुल।
लेकिन इन दिनों कंडवाल जी हम जो देख रहे हैं, एक हमारे पास मीडिया का एक पूरा इतना समृद्ध संसार मौजूद है कि उसमें थिएटर को आप कहाँ देखते हैं, और हम सभी जैसा देख रहे हैं थिएटर के सामने क्या चुनौतियां हैं और उनको उनसे निपटने के लिए क्या प्रयास हो सकते हैं, इस पर आपकी टिप्पणी मैं ज़रूर चाहूँगा।
जी वैसे तो हम लोग जो मीडिया के जितने इंस्ट्रूमेंट हैं, देखिए अब अब हमारे पास सब चीज़ हमारे हाथ में आ गई है, हम मोबाइल में सब कुछ देख पा रहे हैं।
जी। जी।
सबसे बड़ी चुनौती है कि हम अपने रंगमंच का संरक्षण और उस इस इस इंस्ट्रूमेंट का उपयोग कैसे करें आज के मॉडर्न मीडिया को। अगर हम अपने रंगमंच से इस मीडिया का उपयोग करें तो हम और दस गुना आगे बढ़ सकते हैं।
जी।
जैसे अभी हमारे कुछ साथियों ने शुरू किया है कि जहां अभी कोरोना के समय पर हम लोग नाटक नहीं कर पाए, है ना, तो हम लोग अपने अपने घर में नाटक किया हमने और हमने उसको वीडियो शूट किया और मोबाइल पे डाला, वो और ज़्यादा लोगों तक पहुंचा।
जी। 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 जी।
तो ये एक तो ये मैं तो कह रहा हूँ आज का जो मॉडर्न मीडिया है, हम उसका नाटक नाटक का हम उसको उपयोग क्यों नहीं करते?
क्या बात है।
उसमें हमारे ज़्यादा से ज़्यादा लेखक आगे बढ़ेंगे, हमें लिखे लिखाए लोगों के पीछे नहीं दौड़ना पड़ेगा, हमें दर्शक के पीछे नहीं दौड़ना पड़ेगा, हमें कोई नाटक करने के लिए हॉल की व्यवस्था नहीं करनी पड़ेगी।
जी।
हमें एक ही जगह बैठे हैं, हमने उसको शूट किया, मोबाइल में डाल दिया और मोबाइल ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचेगा।
जी।
और जब ये लोगों को समझ में आएगा कि खाली मोबाइल से देखने से नाटक नहीं चलेगा, वो लोग दोबारा दर्शक से हॉल तक पहुंचेंगे।
जी।
उन्हें लगेगा नहीं ये तो लाइव व्यवस्था है, लाइव होनी चाहिए, तो दर्शक वापस लौटेगा।
जी।
जब दर्शक वापस लौटेगा तो वो एक्सपेक्ट करेगा कि उसको यहाँ पर उसी तरह की लाइटें, उसी तरह का म्यूजिक मिले, तो हम उसी तरह का म्यूजिक का उपयोग करेंगे।
जी।
इसका मतलब जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है वो हमारे नाटक को आगे बढ़ा सकती है।
जी जी।
मेरा ये मानना है। हम इसको लेकर मैं
जी, आपका आपका जो सुझाव है ये बहुत ही प्रैक्टिकल अप्रोच है नाटक को लेकर कि जो नए इक्विपमेंट्स हमारे पास हैं, खासकर टेक्नोलॉजी वाले, वो हम अगर हम उपयोग करें तो हो सकता है कि नाटक के सामने एक चुनौती जो फिल्मों के ज़रिए और तमाम दूसरे उनसे आई है, उससे शायद हम निपट सकें।
हम्म। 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 बिल्कुल।
डॉक्टर पंवार, आपके पास एक सवाल मैं विशेष रूप से लेकर आ रहा हूँ और वो ये कि आपने ग्रीक नाटकों की, अंग्रेजी नाटकों का भी बहुत समृद्ध संसार है और भा, भारत में भी तमाम भाषाओं में अलग अलग तरह से, खासकर लोक जीवन में तो नाटक बहुत मुस्तैदी से हमेशा उपस्थित रहा है, लेकिन हिंदी नाटकों में नाटक की क्या परंपरा है, इस पर मैं ज़रूर आपका वक्तव्य चाहूँगा।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। देखो, ये थोड़ा सा मतलब मतलब सुनने में और देखने में ये ज़रूर आता है कि हिंदी रंगमंच की कोई ज़्यादा समृद्ध परंपरा नहीं रही है।
जी।
हुआ क्या कि अगर हम देखें अपने भारतीय रंगमंच के संसार को देखें तो हमें संस्कृत की बड़ी समृद्ध परंपरा मिलती है, जिसमें भास, शेखर, ये
हम्म। जी, निश्चित रूप से। हम्म।
कालिदास
बड़े-बड़े साहित्यकार हुए हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छे नाटक लिखे हैं भास ने। तो उसके बाद संस्कृत नाटकों का एक अंधकार युग शुरू होता है और उसके बाद आता है कि जब अंग्रेज भारत में आए लगभग सोलह से सोलह सौ के आसपास, तो जब वो बंगाल में आए तो उन्होंने बंगाल को अपनी राजधानी बनाई कलकत्ता में।
जी। जी।
तो वहाँ जब वो आए तो उन्होंने सबसे पहले यहाँ पर इंग्लिश ड्रामा शुरू किया। तो इंग्लिश ड्रामा के आसपास कहीं ना कहीं पारसी रंगमंच भी पल रहा था और उस पारसी रंगमंच में कुछ हमारे हल्के फुल्के हिंदी भी चल रहे थे।
जी। जी। जी।
लेकिन पारसी रंगमंच जब शुरू हुआ और अंग्रेज जब आए लगभग 1600 के आसपास, तो उन्होंने अंग्रेजी नाटक करने आरंभ किए।
जी। जी।
लेकिन उस बीच जब बंगाल में शुरू हुआ तो बंगालियों ने भी अपने बंगाल में उन्होंने नाटक देखे अंग्रेज के, तो उस समय उन्होंने अंग्रेजी नाटक को फिर उन्होंने बंगाल में अनुवाद करने शुरू किए।
जी।
लेकिन इस बीच हमारा जो हिंदी रंगमंच था वो ना कहीं ना कहीं हमारे लोक नाट्यों में शामिल था,
शामिल
जी।
वो हमारे साहित्यिक रूप में नहीं था।
जी।
क्यों? अंग्रेज आ गए थे, हर जगह उन्होंने हमारी लोक संस्कृति को नष्ट करना शुरू किया।
कोशिश कर
जी।
लेकिन धीरे धीरे जब भारतेंदु हरिश्चंद्र, उन्होंने देखा कि यार ये तो क्या हो रहा है, हिंदी के नाम पे अश्लील हो रहा है।
जी।
पारसी रंगमंच धीरे धीरे जब ऊंचाइयों की ओर बढ़ा लगभग 1900 के आसपास, तो उन्होंने अश्लील शब्द और प्रयोग करने शुरू किए, तो वो बड़े क्षुब्ध हुए, हो क्या रहा है, ये कहीं और है।
जी। जी।
तो उन्होंने फिर साहित्यिक रूप से संस्कृत या हिंदी नाटक को लिखना शुरू किया।
जी, जयशंकर प्रसाद ने न भारतेंदु हरिश्चंद्र ने,
नहीं, भारतेंदु हरिश्चंद्र।
भारतेंदु हरिश्चंद्र
भारतेंदु।
तो उन्होंने जो अपने लिखे अंधेर अंधेर नगरी चौपट राजा,
चौपट राजा।
हम्म।
हरिश्चंद्र, तो ऐसे उन्होंने कई नाटक लिखने शुरू किए।
जी।
तो तब जाके हमारी हिंदी रंगमंच की परंपरा धीरे धीरे आगे बढ़ती है और आज हम आधुनिक नाटक के नाम पे हमारे पास एक कहने को है।
हम्म।
लेकिन हिंदी रंगमंच की जो सबसे बड़ी कमजोरी ये रही है, उन्होंने अपने लोक साहित्य को नहीं देखा।
क्या बात है, बहुत बड़ी बात है। हम्म।
जैसे बंगाली मराठी रंगमंच सबसे समृद्ध है, क्यों?
आधार। जी।
उन्होंने अपने लोक नाट्य को शामिल किया।
जी।
लेकिन हिंदी रंगमंच में कैसे, हमारे पास नौटंकी है, हमारे पास स्वांग है, हमारे पास जात्रा जैसे थे, हमने उनको नहीं देखा।
हम्म।
जैसे आज हम गढ़वाल में, UTTARAKHAND में नाटकों की बात करते हैं, हम फिर हिंदी की बात करते हैं, भाई हम क्यों नहीं अपने रामायण में जाएं, हम जात्रा में जाएं, हम लोक नृत्य में क्यों ना जाएं।
जी।
बिल्कुल।
तो ये हिंदी वालों की ये जो कमी रही है, उन्होंने देखा कि अपने लोक नाट्य को उन्होंने शामिल नहीं किया और आज वो कर रहे हैं, इसलिए वो धीरे धीरे समृद्धि की ओर बढ़ रहा
नहीं किया जी।
बढ़ना।
है।
बहुत बड़ी बात है जी।
तो ये हमको देखना पड़ेगा कि जब हम आधुनिक नाटकों की बात करते हैं, हमको अपने लोक नाटकों को भी शामिल करना पड़ेगा।
आधार।
डॉक्टर पंवार, आप आप जिस तरफ आप ये आपकी तरफ से ये टिप्पणी आई है, ये बहुत महत्वपूर्ण टिप्पणी है कि साहित्य आखिरकार बात तो लोक की करता है
हाँ। हम्म। हाँ, लोक की
बिल्कुल।
और लोक में जो मौजूद है अगर उसी को आप शामिल नहीं करेंगे
करते हैं, बिल्कुल करेंगे।
जी।
तो आपको बहुत देर
वो कैसे आगे
अपना क्या है?
तक कैसे कैसे
आप कैसे?
हाँ।
अपना तो नहीं लगेगा वो।
सुना जाएगा। मैं भी जब नाटक का अध्ययन करता हूँ तो भारतेंदु युग से आप कहते हैं, फिर प्रसाद युग, और उसके बाद आधुनिक समय में तो हमारे यहाँ कमलेश्वर, मोहन राकेश, तमाम एक पूरी
हम्म। हाँ, सही है। हाँ, बहुत सारे नाम।
जी जी।
फहरिस्त है नाटककारों की।
हाँ।
लेकिन वो भी जो नाटक आए हैं वो रेडियो के ज़रिए या बहुत समृद्ध थिएटर के ज़रिए कुछ महानगरों तक कैद रह गए हैं, नाटक वो विस्तार नहीं पा, पाया।
हाँ। बिल्कुल। हम्म।
तो मुझे लगता है उसका एक बहुत बड़ा कारण यही रहा कि लोक आपके नाटकों में शामिल
हम्म। शामिल नहीं रहा।
जी
नहीं हो पाया।
हाँ।
जी जी।
उसी इसी मसले को लेकर कंडवाल जी मैं आपके पास आ रहा हूं और आपसे मैं ये जानना चाह रहा हूं कि जब हम अपने UTTARAKHAND के हिमालयी अंचल की बात करते हैं तो हमारे यहाँ भी कुछ संकेत डॉक्टर पंवार कर रहे हैं।
जी। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हमारे यहाँ भी लोक में नाटक कुछ प्रकारांतर से मौजूद है, उस पर आपका क्या दृष्टिकोण है और इस तरह की अगर नाट्य परंपराएं हैं तो उनको कैसे संरक्षित किया जा सकता है, इस पर आपकी टिप्पणी।
बिल्कुल। जी। लोक नाट्यों के बारे में तो डॉक्टर पवार जी ने बता दिया कि हमारे यहाँ जैसे रामायण है, पांडव नृत्य है, मुखौटा नृत्य है, ऐसे बहुत सारे नृत्य जो हर हमारे आंचलों और उनमें विभाजित है और हर जगह हम करते हैं और ज़्यादातर हमारा धार्मिक अनुष्ठानों
जी।
हम्म, बिल्कुल।
से ज़्यादा जुड़ा हुआ है कि हम धार्मिक अनुष्ठान करते हैं, उसके बाद वो कथा करते हैं।
जी।
रामायण का भी ऐसी हम शुरुआत करते हैं ब्रह्मा जी और गणेश जी की पूजा से, और फिर दो तीन नृत्य होते हैं, उसके बाद फिर हम रामायण की कथा को पढ़ते हैं, ऐसा ही है ना।
हम्म। बिल्कुल।
और रामायण एक ऐसा लोक नाट्य हुआ जब पूरे विश्व में यूनेस्को ने हमको 2016 में शायद सर 2016 में ये संरक्षण दिया।
हम्म। हम्म।
जहाँ तक संरक्षण की बात है, ये परंपरा है, संरक्षण अक्सर राजा महाराजा ही हमारे लोक परंपराओं को, नाट्य परंपराओं को, इनको ही संरक्षण देते थे, क्योंकि उसको आगे बढ़ाने के लिए कुछ तो जीवट चाहिए।
हम्म। जी।
आदमी कब तक ढोल दमाऊ बजाता रहेगा अगर उसके पेट में कुछ खाना नहीं है। आज हमारे यहाँ सबसे बड़ी जो लोग जो वाद्य है, लोग ढोल दमाऊ, वो क्यों नहीं बढ़ पा रहा है?
बहुत सही। जी।
सिर्फ वही पारंपरिक लोग बढ़ पा रहे हैं, क्योंकि उसके लिए संबंधित संरक्षित करने के लिए स्कूल नहीं खुले हैं, हमने आगे औरों को नहीं सिखाया है।
जी। जी।
लेकिन सिखाए भी उसको जिनको इंटरेस्ट हो।
हाँ।
तो संरक्षण के लिए आम लोगों को भी उसमें शामिल होना पड़ेगा।
हम्म।
सिर्फ सरकार का बजट आ जाने से या यूनेस्को का ने संरक्षित कर दिया तो क्या हम उस रम्माण को आगे बढ़ा रहे हैं?
हम्म।
क्या मैंने आज तक रम्माण को दोबारा से प्रदर्शित किया? मैं एक प्राइवेट संस्थान में हूँ, मैंने लोगों को दिखाया रम्माण?
हम्म।
नहीं दिखाया। मैं सिर्फ खुश हूँ कि संरक्षित हो गया।
हम्म।
उसको आगे बढ़ाने के लिए हमें अपनी भागीदारी दिखानी पड़ेगी।
बिल्कुल।
बड़ी बात है।
जैसे डॉक्टर साहब और साथी लोग अपने जो एक लोक कला केंद्र खुला है, हिमालयन लोक कला केंद्र जो श्रीनगर में शायद 2006 में खुला था, वो बहुत अच्छा काम इस संबंध में कर रहा है।
जी।
उनके पांच छह उद्देश्य हैं कि इसको आगे बढ़ाना है, प्रिजर्व करना है, लोगों का इंटरेस्ट जगाना है, और खाली इंटरेस्ट नहीं जगाना है, उन लोगों को शामिल करके उनको कुछ नौकरी, कुछ एम्प्लॉयमेंट भी देनी है, तभी तो उनका इंटरेस्ट जगेगा।
जी। जी। जी।
तो संरक्षण के लिए हमें चार पांच चीज़ें जब तक हम ये नहीं जोड़ेंगे वो संरक्षण खाली नाम का रह जाएगा।
जी। जी। जी।
संरक्षण के लोगों की भागीदारी होनी जरूरी है।
जी।
हम्म।
बिल्कुल सही आप कह रहे हैं डॉक्टर कैलाश कंडवाल जी कि जब तक हम अपने आप आगे बढ़कर अपनी परंपराओं को सहेजने के लिए कोशिश नहीं करेंगे तो केवल कुछ संस्थाओं, चाहे वो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएं ही क्यों ना हो, उनके रिकॉग्निशन भर से वो बचने वाली नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
हम लोग और डॉक्टर साहब मेरी बात से इत्तेफाक रखेंगे कि हमारे यहाँ पांडव लीला, राम लीला,
बिल्कुल। हाँ।
बिल्कुल
रम्माण की आपने चर्चा की, कुमाऊं में छौलिया नृत्य भी एक तरह
रामायण है
चौल नृत्य
का
और हिल यात्रा है।
जी जी उतरा है।
हिल यात्रा है।
बिल्कुल।
इस तरह के तमाम जो हमारी परंपराएं हैं, इनमें जो उसका नाट्य रूप है, मैं देख रहा था कि कुछ लोगों ने हमारे
हाँ। सही बात।
बल्कि नंदा देवी राजजात को भी हम इसमें जोड़ सकते हैं।
यहाँ
भाई वो बारह साल बाद आती है, इतनी बड़ी परंपरा को लेकर आती है, क्या
हम्म। हाँ।
जी
कहानी है, कैसे है, और एक पूरी यात्रा है जो हर गांव में जोड़ती जा रही लोगों को।
जी जी।
हम्म।
तो इस तरह इस तरह के जो भी हमारी परंपराएं हैं उनको सहेजने के लिए अगर सामाजिक कम्युनिटी स्तर पर काम किया जाए तो उम्मीद है कि ये चीज़ें संरक्षित होंगी और उनका असली जो फलितार्थ है वो हमारे सामने आएगा।
बिल्कुल हमको मिलेगा।
बिल जी।
डॉक्टर पंवार, ये तो हमारे वर्तमान के और अतीत के और ऐतिहासिक प्रसंग हुए जिन पर हम अभी तक चर्चा कर रहे थे।
हाँ।
एक अकादमिक सा सवाल, क्योंकि आप स्वयं भी विश्वविद्यालय में पढ़ा रहे हैं नाटक को, वो मैं आपसे ज़रूर जानना चाहूँगा कि नाटक को हम नाटक समझते हैं, रंगमंच को, लेकिन उसके तमाम अवयव भी हैं,
हाँ। जी। हाँ। बिल्कुल। हाँ हाँ।
हम्म।
कई सारे फैक्टर्स हैं। हम तो थिएटर में देख के नाटक को नाटक समझ लेते हैं।
फैक्टर्स है। हाँ। हम्म।
उस पर आपकी टिप्पणी, क्या-क्या उसके एस्पेक्ट्स हैं और कैसे हम नाटक को समझें?
जी जी। हाँ। देखो मतलब अगर आपको लगता है कि आपका रंगमंच में इंटरेस्ट है, आप नाटक करना चाहते हैं, तो सबसे पहले हमारे पास कथा होनी चाहिए।
जी।
जैसे एक कहा गया है, श्लोक है कि जाग्रह पाठ्यम ऋग्वेदा सामेभ्यो गीतमेव च यजुर्वेदा विनयन रसानार्थ वर्णादपि। तो ऋग्वेद से पाठ लिया गया है। तो सबसे पहले पाठ यानी कि आपकी जो वस्तु क्या है, स्क्रिप्ट क्या है, पटकथा क्या है।
हम्म। हम्म।
आप देखते हैं ना कि फ़िल्मों में पटकथा क्या है, स्क्रिप्ट बहुत जबरदस्त है।
जी।
तो दूसरा पात्र, एक्ट्रेस, दो महत्वपूर्ण चीजें,
पात्र, एक्टर,
जी।
आप बिना इन दोनों के कैसे नाटक कर सकते हैं।
हम्म।
तीसरा है रस। मैं मैं ये बात भारतीय परिप्रेक्ष्य के रूप में कह रहा हूं कि रस, उसमें भरत मुनि स्पष्ट रूप से कहते हैं कि जिस नाटक को देखकर दर्शक रस की निष्पत्ति नहीं हो रही है,
हम्म।
तो
रस की अनुभूति नहीं हो रही, आनंद नहीं आ रहा है, वो नाटक असफल है।
क्या बात, क्या बात है।
बिल्कुल।
ठीक है, आज बड़े बड़े एक्सपेरिमेंट हो रहे हैं, लेकिन मूल क्या है? आनंद की अनुभूति देना।
अनुभूति देना,
जी।
और उसमें एक रस का स्रोत है विभाव अनुभाव व्यभिचारी संयोग आदि रस की निष्पत्ति। तो पूरा जो नाट्यशास्त्र है वो
हम्म।
भाव और विभाव,
रस पर निर्भर है, भाव महत्वपूर्ण है।
जी।
अगर आपको नाटक देखकर आनंद नहीं हो रहा, असफल है।
जी।
और, और एक और चौथी है वृत्ति। वृत्ति महत्वपूर्ण है। वृत्ति मानी उसका प्रवृत्ति कैसी है नाटक की, यानी कि नाटक का जो मूल प्रधान रस क्या है।
हम्म। हम्म।
जैसे कहते हैं ना कि प्रधान रस, जैसे अभिज्ञान शाकुंतलम का मूल रस है श्रृंगार रस,
हम्म। श्रृंगार,
श्रृंगार रस, जी।
प्रेम रस।
जी।
तो नाटक कहीं कहां जा रहा है? प्रेम की ओर जा रहा है, मूल रस प्रेम है।
जी।
तो कौन सा नाटक, जैसा वीर रस है, तो ये, ये नाटक की प्रवृत्ति है।
हम्म। हम्म।
तो वो भी हमको देखना पड़ेगा कि नाटक किस रस की ओर जा रहा है, वो भी हमें रखना पड़ेगा।
जी। जी।
तो ये चार पांच चीजें हैं जो एक नाटक के लिए महत्वपूर्ण है, और बिना इनके तो आप नाटक नहीं कर सकते।
जी। जी। जी।
तो ये कथा, पात्र, रस और वृत्ति,
वृत्ति,
हम्म।
तो ये महत्वपूर्ण पक्ष है। ये मैं भारतीय परिवेश में कह रहा हूं। अब अगर हम पाश्चात्य में कहें तो उसमें थोड़ा अलग चीजें, देश काल है, कथोपकथन है, लेकिन वो कहीं ना कहीं इसी में शामिल है, मूल ये है।
जी। ओके। जी। जी। जी।
तो ये एक ऐसे, ये उस रूप में एक साहित्यिक रूप में आप इसको समझ सकते हैं।
जी। कैलाश कंडवाल जी, डॉक्टर पंवार ने जो नाटक, बड़ा आनंद आ रहा था जब नाटक के तमाम अवयवों की आप
जी
हाँ जी
चर्चा कर रहे थे, इसीलिए मैंने कहा कि हम तो थिएटर में नाटक देख भर लेते हैं, उसके पीछे जो के जो तमाम
कि हाँ
ये कथा है,
तत्व हैं, सारे एलिमेंट्स हैं।
जी।
आपको क्या लगता है कंडवाल जी कि हमारे स्कूलों में, क्योंकि अंततः कोई भी परंपरा है, कोई भी विधा है, उसको
हम्म
बिल्कुल।
बचाने के लिए नई पीढ़ी को आपको तैयार करना होता है। आप शिक्षक भी हैं और थिएटर से लगातार जुड़े हैं, व्यावसायिक सिनेमा में भी आपने काम किया है, हमने आपके बहुत सुंदर रोल कई जगह देखे हैं। आपको क्या लगता है कि हमारे पाठ्यक्रम में नाटक किस रूप में मौजूद है और जितना वो मौजूद है क्या वो पर्याप्त है?
जहाँ तक पर्याप्त की बात कर रहे हैं, पर्याप्त नहीं है।
अच्छा।
अभी पिछले दिनों चार पाँच साल की जो नीति बनी है कि स्कूलों में दसवीं बारहवीं में थिएटर को या नाटक को, रंगमंच को जोड़ा जाए, जोड़ने की कोशिश भी की गई, लेकिन थोड़ा सा नीतियाँ जो है ना हमारे यहाँ ज़्यादा देर तक चलती नहीं।
हम्म। हम्म।
कुछ एक वो नया कुछ विचार आता है और नीति को साइड में कर दिया जाता है। अभी पिछले दिनों बहुत तेज़ी से हुआ था कि हम बारहवीं में जो है और एक हॉबी के रूप में रख रहे हैं, जैसे फोटोग्राफी एक हॉबी रख रहे हैं तो एक थिएटर भी एक हॉबी रख रहे हैं, लेकिन वो हॉबी के लिए फिर वही बात हुई कि स्पेशल टीचर नहीं रखा जाएगा।
हम्म।
टीचर कौन होगा? वो जो म्यूजिक और डांस करवाता है।
हम्म।
म्यूजिक और डांस के लिए स्पेशल टीचर हैं, उनके लिए नौकरियां निकल रही हैं, लेकिन थिएटर के लिए नौकरियां नहीं निकल रही हैं।
हम्म। ये बड़ा पक्ष है।
हम्म।
नीति को बनाना बहुत जरूरी है। जब तक आप इस तरह की नीति नहीं बनाएंगे, आप एक स्पेशल टीचर नहीं अपॉइंट करेंगे, आप उसका अध्ययन कैसे कराएंगे? जब टीचर नहीं होता तो स्कूल का प्रबंधन सोचता है कि ये सिर्फ चलो आधे घंटे की बात है, ये तो म्यूजिक डांस वाला भी करवा लेगा, या कॉन्ट्रैक्ट में हम बाहर को किसी से बुलाते हैं एक घंटे में।
हम्म।
एक घंटे तीस मिनट में आप स्कूल के बच्चों को उस नाटक के बारे में या उसके बारे में नहीं बताएंगे, वरना सर पाठ्य पुस्तकों में एक
हम्म।
हम्म।
बस एक वो पाठ रह जाएगा कि हमने ये पाठ पढ़ा, इस नाटक के बारे में बताइए, इसके पात्र के
हम्म, बिल्कुल।
और वो है भी,
बारे में बताइए।
बिल्कुल।
वो सदियों से नाटक पाठ्यक्रम का एक अनिवार्य हिस्सा
सदियों से, हाँ।
बिल्कुल।
रहा है,
तो मेरा
हाँ, रहा।
हिंदी में रहा है।
मानना है एक मजबूत नीति होनी बहुत ज़रूरी है, और उस नीति में इसको जब कठोर संगठित रूप से लाया जाए और इम्प्लीमेंट किया जाए, मेरे ख्याल स्कूल से जब बच्चों को ऐसी आदत पड़ेगी तो ग्रेजुएशन तक आते आते हम लोग एक भाग बहुत मजबूत हो जाएगा पार्टिसिपेशन का,
जी। जी। जी।
हम्म।
लोगों के इंटरेस्ट का, और फिर शायद हम लोग हो सकता है नए नए संस्थान खोलें।
हम्म।
जी, आप बहुत महत्वपूर्ण बात आप कह रहे हैं कंडवाल जी, और आपकी बात से ये मुझे समझ में आता है कि हमारे यहाँ ख़ासकर जो प्राइमरी लेवल पर, डॉक्टर पंवार मेरी बात को स्वीकार करेंगे कि प्राथमिक स्तर पर जो बच्चों में स्कूल जाने को लेकर अनिच्छा लगातार हमारे यहाँ रही है, वो होमवर्क की वजह से रही हो, अनावश्यक पढ़ाई की वजह
हम्म। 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 हम्म।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल
से रही हो, उसमें अगर नाटक को आप एक विषय के रूप में स्कूल में
शामिल करें।
बिल्कुल बिल्कुल।
इंट्रोड्यूस करते हैं तो हो सकता है कि वो बच्चा जब उसको स्कूल एक रंगमंच लगेगा तो वो क्यों नहीं स्कूल में जाएगा।
हम्म। हाँ। हम्म।
हायर एजुकेशन में डॉक्टर पंवार क्या स्थिति है नाटकों में, विश्वविद्यालयों में आप जो हमारी आज की पीढ़ी है, एक ज़माने में तो नाट, नाटक खूब होते थे, अब क्या स्थिति है?
हम्म। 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 हाँ। हाँ।
क्या बच्चों बच्चों में पर्याप्त अभिरुचि है नाटक को लेकर, और पाठ्यक्रम की क्या स्थिति है?
हम्म। हम्म। ये देखिए, जब मैंने लगभग 2005 और 6 में मास्टर इन थिएटर किया था पंजाब यूनिवर्सिटी में, तो उस समय लोगों ने कहा नाटक में भी कोई पढ़ाई होती है, मतलब एक्टिंग भी कोई पढ़ने की चीज़ है, क्योंकि ये हमारा ट्रेडिशनल रहा है।
जी। क्या बात है। जी। हम्म।
रामलीलाएं हम लोग देखते देखते करते करते सीखते आए, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि इसमें भी मास्टर्स है,
बिल्कुल।
हम्म।
इसमें भी ग्रेजुएशन है।
तो अब लोग सचेत हुए, हाँ ये कोई नाटक कोई ऐसी वैसी चीज नहीं है। मैं कहता हूँ कि ये तो पंचम वेद नाट्यशास्त्र है।
क्या बात है।
तो, तो अब धीरे धीरे रंगमंच एक प्रोफेशनल रूप में, विषय के रूप में स्थापित हो रहा है।
स्थापित हो।
जी।
श्रीनगर था, आज दून विश्वविद्यालय में हमारे कुलपति महोदय प्रोफेसर सुरेखा डंगवाल द्वारा इस वर्ष से एमए थिएटर शुरू कर दिया गया है।
बिल्कुल।
अच्छा।
तो ये एक बड़ी बड़ी बात है कि कैसे UTTARAKHAND में यूनिवर्सिटी में दो पाठ्यक्रम शुरू हो गए।
जी। जी।
और नॉर्थ में अगर पंजाब में देखें तो पटियाला यूनिवर्सिटी और बठिंडा में भी खुला है
पंजाब यूनिवर्सिटी।
जी।
और पंजाब यूनिवर्सिटी में भी खुला है। तो इस समय नॉर्थ में हमारे पास लगभग पाँच छः यूनिवर्सिटी में थिएटर पढ़ाए जा रहे हैं।
जी।
और जो ये एक बड़ी अच्छी बात है कि धीरे धीरे लोग जागृत हो रहे हैं कि ये एक, इसको हम एक प्रोफेशनल के रूप में, व्यावसायिक रूप में हम देख सकते हैं, इसमें कैरियर भी है।
जी।
बिल्कुल।
तो ये, ये, ये कोई, ये, ये बहुत ही अच्छी बात है कि आने वाला समय भविष्य में नाटक का है, क्योंकि जिस तरह से मशीन हमारे आसपास घूम रही है, फेसबुक व्हाट्सअप हमारे हाथों में है, तो अब हम लाइव देखना चाहते हैं, अब हम जीवंत देखना चाहते हैं।
हम्म। जी।
तो उस लहजा से रंगमंच हमारे लिए सबसे लोकप्रिय साधन होगा भविष्य में।
जी जी। जी, डॉक्टर पंवार, आपकी तरफ से एक बड़ी सुखद सूचना है कि हमारे यहाँ दून विश्वविद्यालय ने
हाँ, हाँ, हाँ,
दिल्ली में
नाटक, एमए नाटक, एमए थिएटर
शुरू हुआ है।
एम थिएटर यस
हाँ, हाँ,
शुरू किया है। ये बहुत बड़ी खबर है, खासकर हमारे पर्वतीय अंचल के उन प्रतिभाओं के लिए जो
जी जी।
हाँ, बिल्कुल।
नाटक में रुचि रखते हैं। बहुत संक्षेप में क्या बता पाएंगे कि उसकी शर्तें क्या हैं? कौन स्टूडेंट है जो एमए नाटक में?
उसके लिए तो मिनिमम आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए, किसी भी से, साइंस से, कॉमर्स से या आर्ट्स से।
जी। जी।
तो ये मिनिमम क्वालिफिकेशन है और आपका इंटरेस्ट होना चाहिए कि आपने लगभग पाँच या छः नाटक में प्रतिभाग किया हो और आगे आपको आसानी से प्रवेश मिल जाएगा। लेकिन धीरे धीरे अगर आपको लगता है कि इसमें आगे आपका करियर है, देखना चाहते हैं, तो इसमें पीएचडी, नेट वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं करने के लिए, अभी काफ़ी है।
जी। जी, कंडवाल जी, जिस तरफ डॉक्टर पंवार अभी हमको ले जा रहे थे, मैं, मैं मेरे मन में एक चीज़ चल रही थी कि हम आज के समय में जिसको हम मॉक इंटरव्यू के ज़रिए
हाँ,
जी।
अपनी पर्सनालिटी को, अपने व्यक्तित्व को
बिल्कुल,
डेवलपमेंट जी।
परिष्कृत करने के लिए पूरे देश भर में, दुनिया भर में इस तरह के इंस्टीट्यूट खुल रहे हैं।
हम्म,
तो मुझे लगता है कि अगर विषय के रूप में आपके पास नाटक है तो आपका व्यक्तित्व तो अपने आप ही इतना प्रखर हो जाता है।
हाँ, हाँ, बिल्कुल,
बिल्कुल।
आप क्या सोचते हैं कि अगर नाटक को, बहुत संक्षेप में मैं टिप्पणी चाह रहा हूँ आपकी, अगर नाटक को हम स्कूलों में, विश्वविद्यालयों में इंट्रोड्यूस करें बृहद रूप में, तो क्या तरीका उसके लिए हो सकता है?
जी बिल्कुल। जैसे कि इससे पहले भी बात हो बातचीत हो चुकी है इससे पहले वाले सवाल में कि आपको एक ज़रूरी पाठ्यक्रम के रूप में उसको शामिल करना पड़ेगा कि आप ये पढ़ रहे हैं, ये पढ़ रहे हैं, ये भी पढ़िए।
जी। जी।
तभी, क्योंकि स्कूल और कॉलेज तो क्या है, नियम से चलते हैं।
बिल्कुल।
जो भी बच्चा आएगा जिसका इंटरेस्ट है या नहीं है, एक बार वो कक्षा जरूर अटेंड करेगा, और एक बार उसने कक्षा अटेंड करी तो डॉक्टर पवार जैसे जो हमारे एक्सपीरियंस लोग हैं, जब वो उस, उनको पढ़ाएंगे, उनको बताएंगे, तो उनका इंटरेस्ट जगेगा और वो उस क्रम को पूरा करना चाहेंगे।
जी। जी।
उस तीन साल में भी, फिर एमए में भी, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि उसके बाद आप पीएचडी भी कीजिए, नेट भी क्लियर कीजिए।
जी। जी। जी।
तो पाठ्यक्रम का होना, इंडक्ट होने से ही हम लोग जो है काफ़ी कुछ कर पाएंगे।
जी, मैं जो समझा वो ये आप कह रहे हैं कि उसको मैंडेटरी एक तरह से विषय के रूप में अगर आप वो करते हैं, उम्मीद है देर सबेर लोग इस बात को समझेंगे कि अगर नाटक हमारे विषय के रूप में होता है तो हमारा व्यक्तित्व अपने आप ही परिष्कृत हो जाता है।
बिल्कुल मैंडेटरी, बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी। बिल्कुल बिल्कुल।
डॉक्टर पंवार इस बात को स्वीकार करेंगे कि एक नाटक, आप दोनों से जब बातचीत हो रही है
जी।
हम्म।
तो आपके जो बॉडी लैंग्वेज है, आपके शब्द आपके चेहरे पर पहले प्रकट हो जा रहे हैं, तो ये नाटक वाले के साथ ही हो सकता
बिल्कुल। सही बात है।
जी।
है, किसी दूसरे आदमी के साथ नहीं हो सकता।
हाँ।
बहरहाल मुझे जब आपसे बात कर रहा था तो मुझे शेक्सपियर शेक्सपियर बड़ी शिद्दत से याद आ रहे थे।
हाँ हाँ।
वो कहते हैं कि पूरी दुनिया एक मंच है
एक रंगमंच
हाँ।
और हम सभी अपनी भूमिकाएं अदा कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो नाटक तो इतना बड़ा वृहद विषय है कि इस पर हम घंटों चर्चा कर सकते हैं,
हाँ जी। कर कर सकते हैं।
चर्चा कर सकते हैं।
समय की अपनी सीमा है।
जी जी।
डॉक्टर अजीत पंवार और कैलाश कंडवाल जी, आप दोनों समय निकाल कर स्टूडियो में आए, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। ये थी हमारी आज की साहित्यिकी। अगली बार फिर किसी नए विषय को लेकर कुछ नए मेहमानों के साथ आपके बीच आएंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।